नमस्कार, मैं हूं राजेश शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं वनइंडिया हिंदी। देवभूमि उत्तराखंड के उधमसिंह नगर से एक बड़ी खबर सामने आई है। उधमसिंह नगर में दो अज्ञात बाइक सवार बदमाशों ने नानकमत्ता गुरुद्वारे के प्रमुख जत्थेदार बाबा तरसेम सिंह की गोली मारकर जान ले ली। इस हत्याकांड का CCTV Footage भी सामने आया है, जिसमें बाइक सवार बदमाशों को साफ तौर पर देखा जा सकता है। घटना गुरुवार सुबह की बताई जा रही है, जब तरसेम सिंह रोज की तरह डेरे पर बैठे थे, तभी बाइक सवार दो बदमाशों ने उन्हें गोली मार दी और मौके से फरार हो गए। आनन फानन में तरसेम सिंह को खटीमा के अस्पताल पहुंचाया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। बाबा तरसेम सिंह की हत्या के बाद से ही प्रदेश में हड़कंप मच गया है और मौके पर भारी पुलिस बल की तैनाती की गई है। साथ ही SIT का गठन भी किया गया है। वहीं इस पूरे मामले पर uttarakhand police की director general of police Abhinav Kumar ने क्या कुछ कहा, जाते जाते वो भी सुन लीजिए।
देखिए, आज सुबह हम लोगों के पास करीब सात बजे के लगभग सूचना आई थी कि आज उससे करीब आधा पौन घंटा पहले लगभग सवा छः साढ़े छः बजे के बीच में नानकमत्ता गुरुद्वारे में दो नकाबपोश हमलावर घुसे और इन्होंने जो वहाँ डेरे के पुराने प्रमुख जी रह रहे थे बाबा तरसेम सिंह जी, उन पे गोलियां चलाई और उनको घायल अवस्था में खटीमा में अस्पताल में ले गए थे। पर अभी तक जो जो मुझे जानकारी मिली है थोड़ी देर पहले कि संभवतः वो उनकी मृत्यु हो चुकी है। निश्चित रूप से ये बहुत गंभीर घटना है। नानकमत्ता gurudwara हमारे प्रदेश के सबसे प्रमुख धार्मिक स्थलों में से एक है और वहाँ पर घुसकर जिस तरह से ये हत्या की गई है, ये हमारे लिए बड़ी चिंता की बात है। घटना की सूचना मिलते ही वहाँ पे तुरंत वरिष्ठ अधिकारी वहाँ मौके पे पहुँच गए हैं। एसएसपी ऑलरेडी मौके पे पहुँच चुके हैं और जो डीआईजी कुमाऊं हैं वो भी मौके पे पहुँच रहे हैं। घटनास्थल का निरीक्षण करेंगे, स्थानीय जनता से बातचीत करेंगे और जो वहाँ की जो भी प्रतिक्रिया है उसको समझने की कोशिश करेंगे। हमने इस घटना की जांच पड़ताल के लिए एक SIT का पुलिस मुख्यालय द्वारा गठन किया गया है, जिसमें एसटीएफ के लोग रहेंगे और स्थानीय पुलिस के भी अधिकारी उसमें रहेंगे। और इस एसटीएफ को कहा गया है कि इस केस को टॉप प्रायोरिटी पे लेके इसके सभी पहलुओं की गहनता से जांच करें और हमें ना सिर्फ उन हमलावरों को आइडेंटिफाई करना है, पर अगर इस हत्या के पीछे कोई और बड़ा षड्यंत्र या साजिश है उसका भी हमें पर्दाफाश करना है। साथ ही साथ हमने जो हमारी सेंट्रल एजेंसीज़ हैं, उनसे भी संपर्क किया है कि अगर उनके उनके पास इस घटना के बारे में या जो जिनकी हत्या हुई है बाबा तरसेम सिंह जी, उनके बारे में कोई लाभप्रद जानकारी हो तो वो भी हमारे साथ शेयर करें। और मैं बस यही विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि जल्द से जल्द हम इस जघन्य अपराध के पीछे जो भी साजिश है, जो भी लोग हैं, उनका खुलासा करेंगे और उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करेंगे।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। खबरों से जुड़े ताजा अपडेट के लिए वनइंडिया हिंदी को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।